संतान की मनोदशा को व्यवस्थित करने वाले अभिभावक मंडल, मैं संतोष श्री अरविंदो सोसाइटी के प्रतिनिधि के रूप में आप सभी का अभिवादन करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ और साथ ही सभी व्यूअर्स का, लाइक करने वालों का, सुझाव देने वालों का, पेरेंटिंग से उत्पन्न शंका के समाधान के इच्छुक इच्छुक सभी व्यक्तियों का व्यक्तियों का और शेयर करने वालों का, सभी का मैं आभार, हार्दिक आभार करती हूँ। और कल हमने जाना कि कारण क्या है बालकों में, भाई बहन सिबलिंग में होने वाली प्रतिद्वंदिता के वास्तविक कारण क्या हैं। तो उसमें से कारण निकल कर कर आया कि हम माता-पिता ही, हमारे परिवार का वातावरण ही उनके अंदर नकारात्मक प्रतिद्वंदिता या प्रतिद्वंदिता के, के सकारात्मकता का ना होना पाया जाता है। तो आज हम इसी बात पर आगे उसके निवारण के उपाय के विषय में, समाधान के उपाय के विषय में, सॉल्यूशन के उपाय के विषय में हम आज आपसे बातें कर रहे हैं। आप अपना बचपन याद करिए। जब आप अपना बचपन, जब आपके बच्चे लड़ते हैं, झगड़ते हैं, एक दूसरे पर आक्षेप लगाते हैं और आपके पास शिकायतें लेकर आते हैं, तो आप ना मंद मंद मुस्कुराते हैं, कहते हैं है तो मेरा ही अंश, करेगा तो ये मेरे जैसा। जब मैं छोटा था तो मैं भी अपने बड़े भाई बहनों के सामने सुनाते सुनाता था, हाँ मैं छोटा हूँ ना तो मेरे को कैसे दबाते रहते हैं, कैसे सुनाते रहते हैं, मेरी सारी चीजें इनको बुरी लगती हैं। और जब आप बड़े भाई की तरह से खड़े होते थे या बड़ी बहन की तरह से, तो अपने छोटों को सब मेरे को सुनाएंगे, हैं, मैं ही जिम्मेदार बनूंगा सारी चीजों का, मैं ही करूंगी, मैं ही ऐसा करूंगी। तो आप माँ बाप होकर के तब तो उनको देखते हैं, तो तब आप सोचते हैं करते तो हम भी ऐसा ही थे, क्योंकि तो ये तो स्वाभाविक प्रक्रिया है। प्रतिद्वंदिता होना एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, परंतु वो उस समय दशा होती है। परंतु आप तो अब एक अच्छे माँ बाप बन चुके हैं, और जब आप पर माँ बाप बन चुके हैं तो आपकी एक जिम्मेदारी बन जाती है कि आप उसको सही दिशा दे सकें। जैसा कि कल हमने बात की थी कि हमें दशा नहीं दिशा की तरफ ध्यान देना होगा, तो इसलिए कि हमको अब कठिन नहीं लगना चाहिए। अपने बच्चों को प्रतिद्वंदिता के निवारण करने के लिए हमें खुद को कठिनाई महसूस नहीं करना चाहिए, हमें पॉजिटिव रहना चाहिए, क्योंकि परिवार का मालिक बनकर नहीं हमें सुरक्षा देनी, बल्कि परिवार का मालिक बनकर हमें सुरक्षा देनी है। हमें उनका ध्यान तो सबका रखना है, पर अधिकार किसी पर नहीं जताना। जब हम इस तरह की भावना रखकर करेंगे तो आप देखिए प्रतिद्वंदिता की भावनाएं जो है बच्चों के अंदर आ ही नहीं पाएँगी, बल्कि एक सकारात्मक प्रतिस्पर्धा की भावना बच्चों के अंदर होगी। और बच्चों को आप समझा नहीं रहे हैं, बल्कि बच्चों को जब हम समझ करके कार्य कर रहे होते हैं, तो हम उनको एक स्वस्थ और संतुलित मानसिकता को प्रदान करते हैं। अब क्या होता है कि आप सभी ने करोड़पति प्रोग्राम देखा था। अगर आप सभी ने देखा है तो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी, एक छोटा-सा बच्चा, 8 साल का बच्चा था, 8 साल का या हो सकता है मैं गलत हूँ, 10 साल तक का भी हो सकता है, बच्चा था, उसका नाम था अरुणोदय शर्मा। अरुणोदय शर्मा ने, एक तो वो कितना टॉकेटिव बच्चा था और हाजिर जवाब बच्चा था, परंतु उसकी एक बात जो थी, वो सब तो बात थी प्रशंसा के योग्य, एक बात मुझे उसकी बहुत अच्छी लगी, जब उसने अपने परिवार का परिचय कराया, तो उसमें जब उसका उसने अपने भाई से मिलवाया सब लोगों को, जिसके भाई का नाम, उस भाई का नाम था अभ्युदय शर्मा। तो उस अभ्युदय का परिचय, अभ्युदय जो कि एक ऑटिज्म का शिकार था, वो उसका परिचय उसने जिस तरह से करा कि अरे भाई सभी स्पेशल होते हैं, मेरा भाई भी स्पेशल है और ये तो स्पेशल चाइल्ड है, ये मेरा सबसे प्यारा भाई है, ऐसे करके दिखाया, तो मैं मुग्ध हो गई उसके माता-पिता की पेरेंटिंग पर कि उन्होंने किस तरह से उस बच्चे के अंदर ये फीलिंग जगाई कि एक बच्चा जो कि दूसरों की नज़रों में एक स्वस्थ मानसिकता वाला नहीं था, उसको भी एक छोटा भाई उसको एक स्पेशल व्यक्ति की तरह से सबसे परिचय करा रहा है। तो ये थी एक स्वस्थ मानसिकता, एक स्वस्थ मानसिकता है। तो और ये जो मानसिकता है सबसे ज़्यादा हमारे पालन पोष पोषण के क्षेत्र से ही आती है। हम चाहें तो उसे ये प्रतिद्वंद्विता के रूप में ले लें या फिर उसको हम एक सकारात्मक प्रतिस्पर्धा के रूप में ले लें। ये हमारे ऊपर निर्भर करता है, क्योंकि ये बहुत, ये जो तीव्र प्रतिद्वंदिता है, रिवेलिंग है, जो सिबलिंग रिवेलरी है, ये हमारे परिवार के अंदर से बहुत तीव्रता से होती है और इसका बहुत ही नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, क्योंकि हमारे सपने, हमारी आशाएं हमारे बच्चे हैं, तो हम कैसा व्यवहार करें कि जो कि उनको स्वीकार्य हो, जो कि एक नीति संगत हो, उस तरह का हमें, उसके लिए हमें क्या करना होगा कि एक सकारात्मकता, अपने व्यवहार में एक सकारात्मक दृष्टिकोण लाना पड़ेगा और सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ-साथ हमें एक पेशेंस भी रखना पड़ेगा। कहते हैं ना पेरेंट का मतलब ही पेशेंस है, तो उसको भी रखना पड़ेगा और एक सरल और सीधी रणनीतियाँ बनानी पड़ेंगी, क्योंकि दिमाग से सोचना पड़ेगा कि हम उसके साथ कैसे करें, पॉजिटिव वे रखना पड़ेगा और उसमें हमारी सबसे अहम भूमिका है। अगर हम अपने भूमिका को अहम समझेंगे, भूमिका को समझदारी से पेरेंटिंग करेंगे, आजकल पहले जैसा पालन नहीं है, आजकल पर, परवरिश है, आप पोषण है, आप मानसिक और शारीरिक रूप से अपने बच्चे को किस प्रकार से पोषित कर रहे हैं जिससे कि वह एक स्वस्थ और सबल नागरिक बन करके आए। ये अब आपकी ज़िम्मेदारी बन जाती है। तो आइए आज से हम जो बात करते हैं, मैं आपके विचारों को भी जानना चाहूँगी, आपके सुझावों को भी जानना चाहूँगी। थोड़ी देर मैं बात करके आपसे चाहूँगी कि क्या गलतियाँ हैं, क्या इसमें सुधार हो सकता है, क्या आपके सुझाव हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखें, जब हमारा एक बच्चा बड़ा है और दूसरा हमारे यहाँ आने वाला है, तो हम बड़े बच्चे के साथ किस तरह से व्यवहार करें। अब सबसे पहले हमें अपने बच्चे को, अपनी माँ को, अपने बड़े बच्चे को अपनी टमी के पास उसको उसके स्पंदन का अनुभव कराना चाहिए। देखा, अब तुम्हारे तुम बड़े भैया या बड़ी दीदी बनने जा रही हो, तुम कैसी होगी, वो तुम्हें कितना प्यार करेगा, वो तुम्हारा कितना ख्याल रखा करेगा और तुम भी उसका करोगे। आप तो बहुत समझदार हैं, आपका आपके साथ खेलने के लिए एक भाई या बहन आने वाला है, देखो वो कैसे कर रहा है। इस तरह के उसके स्पंदन को महसूस करेंगे तो बच्चे के अंदर भी वो फीलिंग हो जाएगी। और उसके साथ-साथ ही आप उसको बताइए कि जो है कि आप बताइए वो कहाँ सोया करेगा। देखो अब आपको तो क्योंकि वो छोटा-सा बच्चा होगा, बेबी होगा, कहीं उसको तकिया ना लग जाए, कहीं नहीं, तो उसको तो मम्मा के पास ही सुलाना सही रहेगा। तो आपका हम बेड बराबर में कर दें, क्योंकि आप तो ऐसे फैल के सोते हो, क्योंकि अच्छी तरह से सोते हो, उसको तो आता ही नहीं, तो कहीं हाथ या पैर आपका ना लग जाए, तो आपका बेड हम बराबर में लगा देते हैं। तो बच्चा उसको स्वीकार करता है, उस व्यवहार को स्वीकार्यता उसके अंदर आती है और उसके विषय में वो उसी तरह से सोचता है। फिर आप उससे पूछिए कि आपके कौन-कौन से खिलौने हैं, कौन से टॉयज़ हैं जो आप उसके साथ शेयर करेंगे। आप उसके बेड को डेकोरेट करिए, कैसे बेड लगाएँ, तो वो अपने बाल मन से, बाल सुलभ चेष्टाओं से वो सब कोशिश करेगा और वो अपने भाई बहन के आने से उसके अंदर एक रिवेलरी नहीं होगी, उसके अंदर प्रति प्रतिद्वंदिता नहीं होगी, बल्कि उसके प्रति एक प्यार, सम्मान, एक लगाव वो आप उसके अंदर पैदा कर देते हैं। तो उससे क्या हुआ कि आपने प्रारंभ से ही जो कि उसका बीजारोपण था, जो कि उसके अंदर सौहार्द का, सहयोग का, लगाव का, प्रेम का, वो बीजारोपण प्रारंभ से ही कर दिया। अब जब उसके अंदर उससे उसकी सारी प्रतिद्वंदिता की संभावना उसके अंदर से कम हो गई, क्योंकि उसे टॉय शेयरिंग के लिए कहा गया, बेड करने के लिए, तो उसके अंदर हुआ मैं कुछ कर रहा हूँ, उसके अंदर एक ज़िम्मेदारी की भावना आ गई। अब धीरे-धीरे वो बड़ा बच्चा आ चुका है, वो बड़ी बहन है, वो थोड़ा चलने लगा है, तो आपको चाहिए आप उसके साथ पार्शियल ना बने। कभी भी उसकी दोनों बच्चों के साथ तुलना ना करें कि भाई ये तो बहुत सुंदर है, ये दोनों बच्चे तो बहुत सुंदर, इसमें ये सुंदर है, हैं, ये है, उसका रंग थोड़ा सा काला है, इसकी नाक ऐसी है, इसकी ये मतलब एक शारीरिक भिन्नता के विषय में, ये मेरे दोनों बच्चे मेरे दोनों ही भुजाएँ हैं, मेरी दोनों ही आँखें हैं, मैं इनके बिना कुछ नहीं हूँ। आप जब इस तरह की मानसिकता वाली बातें करते हैं तो दोनों बच्चों के अंदर कोई प्रतिद्वंद्विता नहीं आती। इसी तरह चाहे तो आप सौंदर्य को लेकर करें, चाहे प्रतिभा को लेकर करें, चाहे स्वास्थ्य को लेकर करें, जब आपका दृष्टिकोण तुलनात्मक नहीं होता तो बच्चे के अंदर प्रतिद्वंद्विता की भावना नहीं आती। वो एक दूसरे को खींचने की कोशिश नहीं करते, बल्कि एक दूसरे को सहारा देने की कोशिश करते हैं। ये बहुत बड़ी समस्या घरों में होती जा रही है कि बच्चे जो हैं एकदम रिवाइव हो जा रिवाइव हो जाते हैं कि अच्छा ये ऐसा है। मुझे एक घटना याद आती है कि मेरी एक परिचित हैं, वहाँ उनके दो लड़के ही थे। तो मैंने उससे कहा, एक दिन वो छोटा वाला बहुत तेज गुस्से में बोल रहा था, तो मैंने कहा नहीं बेटा, अपने भाई के लिए ऐसा नहीं कहते, जब आपकी किसी से लड़ाई हो जाए तो वही तो खड़ा होगा आपके लिए। तो बोले नहीं रहने दीजिए आंटी, रहने दीजिए, ये तो ऐसा है कि मेरे को और पिट पिटवा देगा। और वही छोटा वाला क्या करता था, जब अपने पापा को शिकायत लगाता था फ़ोन पर ऑफिस में कि अच्छे पापा आज वो आज इसने मेरे को ऐसे कहा, तो उसके पापा जब ऑफिस से आते थे तो वो फिर शिकायत करता था। फिर उसके बाद उसके पापा अगर थोड़ा सा होते थे, थोड़ा डांटते थे, तो फट से डंडा लेकर आ जाता था, पापा लो डंडा, लो पिटाई करो। तो वो क्या थी, एक गंदी मानसिकता थी, एक प्रतिद्वंदिता की भावना थी, वो उसको हानि पहुँचाने की भावना रखते थे। तो ये जो सिबलिंग राइवलरी जो होती है, ये हमारे परिवार से ही शुरू हो जाती है। तो इस जब हम किसी बच्चे को को इस तरह के तुलनात्मक दृष्टिकोण से देखते हैं तो उसके अंदर प्रतिद्वंदिता आनी स्वाभाविक है। वो भी तो मानव है, वो क्यों नहीं ऐसा होगा। हम चाहते हैं कि हमारे घर में ऐसा वातावरण बने कि तबीयत एक की खराब हो, बीमार दोनों के चेहरे लगे, तीनों के चेहरे लगे, यानी कि वो जो बीमार है उसके दोनों भाई बहन भी या एक ही भाई बहन, जितने भी भाई बहन हैं सबके चेहरे उल्टे, सबके चेहरे मुरझाए हों, क्या है ये भी ठीक हो जाए, बस कैसे खेलें, कब ये स्वस्थ हो और हम भी आपस में। ये असली वास्तविक प्रेम ये है। हम ऐसी मानसिकता को, ऐसी परिस्थितियों को, ऐसे पर्यावरण को अगर बनाते हैं तो हम असली रूप से अच्छे से एक माता-पिता हो पाते हैं। अब जैसे बच्चा सोकर उठे, बच्चे सोकर उठे, तो हमने एक साथ ही सबसे बच्चों से पूछा, गुड मॉर्निंग, कैसी नींद आई रात को, कैसे सपने थे, किस तरह के। जब हमने एक साथ ही सब बच्चों को दोनों दो एक अ, सबके एक समानता का व्यवहार किया, सबके प्रति एक आकर्षण का केंद्र उनको बनाया, सबको एक तरह से उनकी तरफ ध्यान, उनका ध्यान ध्यानाकर्षण किया, तो क्या है बच्चों के अंदर आया कि वाह! पापा तो हमारे और हमारी मम्मा तो सुबह से ही हमारे लिए तैयार रहती हैं, तो उनके अंदर प्रतिद्वंदिता नहीं आती। जब हम कहते हैं आपका भाई तो आपका इतना ख्याल रख रहा था, आपकी पढ़ाई के लिए उसकी आपकी किताब कॉपी को उसी ने संभाल कर रखा, आपकी चीज़ों को देखो भाई ने ही आपका टिफिन दिया है, भाई परेशान है तो बहन आपकी परेशान है। तो जब हम इस तरह की बातें बच्चों के सामने करते हैं बचपन में ही, तो एक स्वस्थ मानसिकता का और प्रतिद्वंदिता का ना होने का भाव उनके अंदर पैदा होता चला जाता है। इसी तरह तो हम जब उनके साथ उनके विचारों के जब हमारे घर में त्योहार आते हैं, कोई समारोह होता है, तो जब हम बच्चों से बड़े आराम से कहते हैं, हाँ भाई देखो ये त्योहार है, दिवाली का त्योहार है, मान लीजिए दिवाली है, कोई भी त्योहार, किसी भी संप्रदाय का कोई भी त्योहार है, तो जो उसमें होने वाले आयोजनों को आपने बताया कि ये ये होगा, तो उसमें कहा, मान लीजिए दिवाली का ही कह देते हैं कि बताओ दीपक कौन धोकर रखेगा, दीपक कौन बनाएगा, रंगोली कौन बनाएगा, आज की टेबल कौन लगाएगा। तो बच्चे जो हैं, क्योंकि आज तो दिवाली है, आज तो हम ऐसा करेंगे, या मिठाई कौन किसके यहाँ देकर आएगा। तो ये सारी चीज़ें जब शेयर करते हैं तो आपस में बच्चे उत्साहपूर्वक उछल उछल कर कहते हैं, मम्मा मैं करूँगा, पापा मैं करूँगा, ये चीज़ मुझे करनी है, ये चीज़ मुझको करनी है। तो क्या होता है कि बच्चों के अंदर एक स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का भाव जगह होता है। वो एक दूसरे को खींचना नहीं चाहते, बल्कि वो उनको सहयोग देने के लिए तत्पर होते हैं और स्वस्थ होकर के एक परिवार का वातावरण उनके साथ बन जाता है। इसी तरह से जब क्या होता है कि जब हमारे हमारे घर में मान लीजिए एक बहुत एक छोटा सा उदाहरण दे रही हूँ। मान लीजिए हमारे घर में हमारी दादी का आगमन है। अब माँ मम्मी ने और पापा ने बताया बच्चों को, तीनों चारों बच्चों को कि आज ना दादी आ रही है, बताओ कैसे उनका वेलकम किया जाए। एक ने कहा पापा मैं सफाई करूंगी, दूसरे ने कहा मैं डस्टिंग करूंगा, मैं फ्ला तीसरे ने कहा मैं फ्लावर्स लगाऊंगा। पर तीसरा जो चौथी जो बच्ची थी वो कमरे में जाकर बैठ गई। सबको अजीब लगा कि पता नहीं क्या बात है कि क्यों वो है। जाकर देखा तो एक कहानी पढ़ रही थी। तो उससे पूछा सब तो काम कर रहे हैं, तुम बैठी हुई कहानी पढ़ रहे हो। उसने कहा दादी को ना कहानियां बहुत पसंद है, तो मैं कहानी याद कर रही हूँ जिससे कि दादी आए तो मैं उनको अच्छी अच्छी सी कहानी सुना सकूं। तो ये एक उसका तरीका था। तो हमें अपने बच्चों के विचारों का भी और उनके भावनाओं का भी, कार्यशैली का भी, उनके मतभेदों का, वैचारिक मतभेदों का भी हमें आदर करना होगा और उनकी प्रतिभा के अनुसार ही उसको महसूस करना चाहिए। हमें उनको समझाएँ नहीं, हम उनको समझें। जब हम समझते हैं तो उनके अंदर प्रतिद्वंदिता की भावना नहीं आती और हमें क्या कहते हैं, हम एक अपनी अच्छी, एक सकारात्मक भूमिका उनके साथ अपना लेते हैं। तो उनके विचार, व्यवहार, मूल्य, भावनाओं को भी हमें अच्छी प्रकार से समझना होगा, तभी हमारी पेरेंटिंग सफल होती है। इसी तरह से अब सबसे बड़ी जो परेशानी है, सबके घर में यही है, हमारे बच्चे तो जी लड़ते बहुत हैं, मैं क्या करूँ, क्या करूँ? अरे हमने उनके साथ क्या किया? हमने उनको उस तरह का वातावरण दिया क्या जिससे वो ना लड़ें? अरे एक तो सबसे बड़ी बात है, लड़ाई भी बहुत ज़रूरी है। लड़ाई का जैसे कल भी मैंने आपको बताया था, लड़ाई होना भी एक बहुत आवश्यक है। लड़ाई से जो है, जो उनके आक्रोश है वो बाहर निकलता है, एक रिएक्शन आता है। और लड़ाई अगर छोटी-मोटी बातों पर लड़ाई हो रही है तो आप ना ज़्यादा इंटरफेयर मत करें, जाके नहीं कूदें। एकदम लड़ा बच्चा एक अपने स्कूल बैग के ऊपर लड़ाई हो रही है कि ये वाला बैग मेरा है, मुझे तो ये अच्छा लग रहा है, मैं तो ये लूँगी, मैं तो ये लूँगा, मेरी पेंसिल तूने ली है। इस पर छोटी-मोटी बात पर मत करिए। पर अगर ज़्यादा बड़ी हो जाए, जैसे गुत्थम-गुत्था हो रही है या बच्चा एक के ऊपर एक चढ़ कर के उसको मारे जा रहा है या उसका गला दबा रहा है, तो फ़ौरन एक झटके में आप पहुंचिए कि कहीं पर अहित ना हो जाए। उस तरह की आक्रामकता को आप बर्दाश्त नहीं करेंगी। आप सीधे कहिए ये तो गलत है, इस पर पनिशमेंट मिलेगा। पर और उस पर बताइए कि इस व्यवहार के जिम्मेदार आप स्वयं हैं, आपने ऐसा क्यों किया। अब होता क्या है कि हम किसी को एकदम दोनों को कस के अब्यूजिंग वर्ड बोलते रहते हैं, एक दूसरे के चांटे लगा देते हैं गलती से। हमेशा पेरेंट का मतलब होता है पेशेंस, पे तो आप पेशेंस रखिए और एकदम दोनों को आमने सामने बैठा करके दोनों की बातें सुनिए। और एक चीज़ और ध्यान रखिए कि बड़े बच्चे को कभी भी छोटे बच्चे के सामने एकदम डांटिए नहीं, पीटिए नहीं। पहले आप उसके बड़े बच्चे से भी बात सुनिए, छोटे बच्चे की बात सुनिए, फिर दोनों के बाद आप एक वकील की तरह से बैठिए, एक जजमेंट मत दीजिए। क्या होता है कि हम क्या करते हैं, एकदम जजमेंट बन जाते हैं, जज जजमेंट दे देते हैं, वो जजमेंट किसी को अच्छा नहीं लगता। आप एक गेम भी खेल सकते हैं, ऑर्डर ऑर्डर करके एक बैठ जाएँ और फिर उसके बाद वकील बन करके, हाँ भाई तुम बताओ, तुम बताओ, इस तरह से आप बताओ। एक जनरल फिनोमिना है कि आप जब अपनी गलतियाँ करते हैं तो आप बड़े वकील बन करके जिरह करते हैं, अपनी गलतियों को सुधारने के लिए वकील बन जाते हैं। परंतु जब आप जब कोई दूसरा गलती करता है तो आप सीधा जजमेंट पर आ जाते हैं, सीधे उसको सीधे जज कर लेते हैं, वो उसने ऐसा किया, वो उसने। हमेशा इस बात से बचिए, वकील ही बने रहिए, जजमेंट एकदम मत दीजिए। आपको ध्यान से सारी बातें सुननी होंगी, फिर उसके बाद बहुत आराम से आप दोनों को समझाएँगे, समझेंगे, उनकी विभिन्नताओं के स्तर पर उसे जानेंगे और तब उसके बाद आपको समाधान करना होगा। बहुत अच्छी तरह से आप, जिससे कि बच्चे के अंदर आपके प्रति आदर हो, सम्मान हो कि हाँ मम्मी ने ये बात सही कही, पापा ने सही ये कहीं बच्चों को ये ना लगे कि मैं जो है मम्मी तो पार्शल है, पापा तो पार्शल है। कई बार होता है ये लड़की है ये लड़का है। आजकल मत सोचिए कि ये लड़की है या लड़का है, लड़की और लड़के दोनों एक समान हैं। आजकल ये सोचते हैं कि ये क्षेत्र लड़कों का है, कि जैसे खाना बनाना है तो ये लड़कियों का है, नहीं, दोनों ही सब काम कर सकते हैं, दोनों ही मिलकर कार्य करती हैं और समय की मांग भी है। इसलिए आप दोनों के साथ समान व्यवहार रखिए, उनको बिल्कुल ऐसा करिए कि कि उनके अंदर ये फीलिंग ही ना आए कि हमारे साथ कहीं भी पक्षपात हो रहा है। जब पक्षपात होता है, तुलना होती है, तो बच्चा टूट जाता है और फिर वो उसी ढंग से सोचने लगता है और बड़े होकर आप भी सोचेंगे, तू तो बहुत मम्मी का लाड, जब आप अपने भाई बहनों में आपस में बात करते हैं तो कहते हैं तू तो बड़ा मम्मी का लाडला था, तू तो बहुत पापा की लाडली थी, पापा तुझे तो कभी कहते ही नहीं थे, देख तू ऐसा करती थी, तू ऐसा करता था, तू है एक बार तूने मेरी कमीज, इस तरह की जो बातें करते थे करते हैं तो आज भी आपके मन को एक खरोंच डाल देती हैं। तो फिर आप अपने बच्चों के साथ ऐसा क्यों करेंगे? तो इस तरह से मत करिए। तो व्यक्तिगत मतभेदों की उनकी स्वीकृति दीजिए, उनको एक इस और ज-, जबरदस्ती उनके जजमेंट के हिस्सेदार ना बने जबरदस्ती। उनको पहले अपने आप ही सुलझाने दीजिए, अपने आप ही उनसे कहिए। और अगर देखो, अगर दोनों के विचार अलग हैं, हर किसी का कार्य प्रणाली अलग है। मान लीजिए एक बच्चा काम फैलाने के बाद, काम करने के बाद समेटता है और एक बच्चा काम करता जाता है, समेटता जाता है। काम दोनों कर रहे हैं, तो दोनों के ऊपर आक्षेप मत लगाइए कि वो तो ऐसा करता है, वो ऐसा करता है, यही तरीका सही है। आप अपने तरीकों को मत करिए, बल्कि आप ये कहिए मुझे तो टेबल साफ चाहिए। तो उस मतभेदों का भी, उसको भी स्वीकार करना आप सीखिए, तो आपस में एक सामंजस्य की स्थिति हो पाएगी। और कभी-कभी आप ना अ, ये अ, जो है एक सीधे ही अब्यूजिंग लैंग्वेज प्रयोग करने लगते हैं। आप नहीं जानते, उस समय तो बच्चों का नहीं लगता, जब आपके बच्चे उसी तरह की लैंग्वेज आपस में लड़ाई करते हुए बोलते हैं तो आपको कितना बुरा लगता है। या आपस में, क्योंकि आपकी भाषा जो है आपके पूरे परिवेश को, पूरे परिवार के परिवेश को बता देती है। तो जब आप स-, उनसे सुनते हैं कि अरे वो आपका बच्चा था जो इस तरह से गाली दे रहा था, तो आपको कितना इंसल्टिंग, एम्बैरेसिंग फील होता है। तो क्यों करते हैं आप ऐसे? मत करिए। और आपके मुँह से निकली हुई बात फिर दोबारा दोबारा अंदर नहीं आ सकती। मुँह से निकला हुआ शब्द और तीर से निकले, वो कमान से निकला हुआ तीर, वो फिर से प्रवेश नहीं कर सकता, बच्चे के दिल पर तो लग जाती है। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखिए और इसमें सहिष्णुता रखिए, समाधान पर ध्यान रखिए। और एक सबसे बड़ी बात है, खुद रोल रोल मॉडल बनिए। आप पति पत्नी हैं, भाई बहन भाई बहन भी रहे हैं, तो आप आपस में लड़ते थे, पर अब आप हैं माता पिता, तो आपको वो व्यवहार करना पड़ेगा जैसा कि आप अपने बच्चों के साथ चाहते हैं। तो आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल करना पड़ेगा। आपस में पति पत्नी अगर एक दूसरे को प्रतिद्वंद्विता की भावना से बातें करते हैं तो वो बच्चों पर गलत असर डालती है। तो इसलिए आपको एक रोल मॉडल बनना पड़ेगा। और जो है ये एक और भी बात है कि आप जब माता-पिता बन गए तो आपका बच्चा अगर पाँच साल की उम्र का हो गया है, तो आप पाँच साल की उम्र से ही आप अपने बच्चों को साथ बैठाकर उनसे चर्चा पर बातें करना शुरू करिए, चाहे थोड़ा सा ही समय दें, लंबी-लंबी मीटिंग्स नहीं। उसके अंदर आप बता सकते हैं कि परिवार के मूल्यों से संबंधित बातें कर सकते हैं, अपने प्राचीन के, अपने पूर्वजों के किस्से बता सकते हैं, अपने घर में आप परिवार में कैसा वातावरण चाहते हैं, उसको कहानियों के माध्यम से, किस्सों के माध्यम से आप उसको उसको बता सकते हैं। इसका प्रभाव बच्चों पर बहुत बढ़ता है, उससे भी प्रतिद्वंदिता की भावना खत्म आती है, क्योंकि बच्चों के सामने एक उद्देश्य होता है, एक लक्ष्य होता है। लक्ष्यविहीन व्यक्ति तो लक्ष्य अगर नहीं है तो आप उस तरह का वातावरण तैयार ही नहीं कर सकते। तो जब आपने उसको एक लक्ष्य निर्धारित कर दिया कि हमारा परिवार ऐसा होना चाहिए, तो बच्चा उसका अनुकरण करता है, उसमें अनुकूलन स्थापित करता है। तो बच्चा धीरे-धीरे ही उस तरह की बातें स्वीकार करने लगता है। और बच्चों के साथ-साथ जब आप बात करें तो लोगों के शारीरिक भिन्नता के स्तर में भी बात करें, क्योंकि कई बार बच्चे क्या है, किसी के अंदर शारीरिक भिन्नता होती है, कोई कमी होती है, उसकी हँसी उड़ाते हैं, उसके करते हैं, तो उससे क्या है, उनके अंदर एक गलत प्रतिद्वंदिता आ जाती है। दूसरे को बुलिंग करना, दूसरे को पर छींटाकशी करना, इस तरह की भावना आ जाती है। हो सकता है परिवार में ही ऐसा कोई हो, शारीरिक मानसिक विभिन्नता है, ये भी बच्चों को बताया जा सकता है कि हर किसी का मानसिक स्तर एक सा नहीं होता, तो उसके अनुसार ही उसके करने हैं। जैसे आपकी दादी का स्तर और आपके स्तर में अंतर होगा, तो मानसिक स्तर में व्यक्ति व्यक्तिगत विभिन्नताओं पर, शारीरिक भिन्नताओं पर, इन सब पर भी आप उसकी बात कर सकते हैं। कभी-कभी बच्चे कहते हैं आप इसका तो बड़ा ख्याल रख रहे हैं, इसको कुछ नहीं कह रहे, तो आप उसके सामने स्पष्ट कहिए, बेटा तुम्हारे भाई की या तुम्हारी बहन की तबीयत खराब है, इसलिए मैं उसको नहीं डांट रहा, क्योंकि गलती हो जाती है, उसकी अभी स्थिति ठीक नहीं है, है उसको बुखार है, कोई भी परेशानी है, तो इस समय मैं इसलिए नहीं डांट रहा, आप भी उसका ध्यान रखें। तो बच्चे के अंदर तो वो प्रतिद्वंदिता की भावना समाप्त हो जाती है और बच्चों के हितों की और क्षमताओं की भी स्वीकृति देना सीखिए। अब बड़ा बच्चा है, उसको मान लीजिए स्पोर्ट्स में, स्पोर्ट्स कंपटीशन में जाना है, तो उसको उस तरह के स्पोर्ट्स शूज़ चाहिए। अब छोटा बच्चा कह रहा है मुझे भी ऐसा चाहिए, तो आप उसके हितों को बताते हुए कि बेटा इस समय इसको चाहिए तो इसलिए इसको दिलाए जा रहे हैं, अब जब आप कभी जाएँगे तो आपको भी दिलाए जाएँगे। तो उस हितों को, उस उ, उप, उस वस्तु की आवश्यकता को ध्यान में देते हुए उसकी उपलब्धता का भान आप छोटे बच्चे को कराइए। ऐसी क्षमताओं में उसकी क्षमता ऐसी है जैसे कि छोटा बच्चा कम खा रहा है और बड़ा बच्चा ज़्यादा खा रहा है, तो आप उसको बताइए कि बेटा ये वो शरीर ग्रो कर रहा है, वो ग्रोन अप में है, तो इसलिए उसको ज़्यादा खाने की आवश्यकता है, उसको ज़्यादा चीज़ों की आवश्यकता है किसी भी क्षण में, क्योंकि उसको बड़ा कपड़ा चाहिए, उसको छोटा कपड़ा चाहिए। अगर वो बच्चा कहता है नहीं मुझे तो निक्कर नहीं पहनना, मुझे तो पैंट पहनी है जैसे भैया पहनता है, तो आप उसको समझा सकते हैं कि नहीं अभी आपकी यूनिफॉर्म निक्कर की है और उसके बाद आपकी यूनिफॉर्म जो है स्कूल की यूनिफॉर्म पैंट की आ जाएगी तो आपको भी मिल जाएगा। तो उसकी क्षमताओं की, हितों की स्वीकृता स्वीकृति अगर आप देते हैं, उसको स्वीकार स्वीकार कराते हैं, तो ये वास्तव में असली पेरेंटिंग है। और आपकी जो वास्तविक रूप से सहिष्णुता है, सहनशीलता है, वो ही असली पेरेंटिंग होती है। इसी तरह से गलतियों पर एक मुझे बहुत अच्छा एक तरीका याद आता है कि जो है बच्चों को जब आराम से बैठे हुए हों बच्चे, तो उनसे कहो भाई गलतियाँ तो आपसे बहुत होती हैं, सबसे होती हैं, तो बताओ पनिशमेंट तो मिलना ही चाहिए। बच्चे भी कहते हैं हाँ मम्मा मिलना तो चाहिए, ज़रूर चाहिए हमें तो पनिशमेंट भी मिलना अवश्य ज़रूरी है, हैं तो बताओ कौन-कौन से काम ऐसे हैं जो आपको अच्छे नहीं लगते, उन सब की पर्चियाँ लिखो। हम्म, तो बच्चे जो है लिख दें और उसके बाद उन पर्चियों को एक जार में बैठा के कहीं रख दिया। अब किसी दिन जब बच्चा गलत करता है, यानी छोटे भाई ने बहन को मार दिया या बहन की चीज़ें उठाकर खींच कर कर दी या उसका बैग उठा के फेंक दिया, फ़ौरन आप उस टाइम उसको रोक दीजिए, सुनो इधर आओ, आपने ना उसको मारा, ना अब्यूजिंग वर्ड बोले, ना उसका तिरस्कार किया, ना उपेक्षा की, उसे कहा इसमें से पर्ची उठाओ, इसमें से अब तो उसने क्योंकि खुद ही लिखी है उसको पता है, तो वो काम जो उसको नहीं अच्छा लगता था वो उसमें लिखा हुआ है। जैसे कि बहन का बिस्तर आज आप बनाओगे, हैं? और या कि घर की जो सब्जियाँ हैं, जितने भी बर्तन झूठे बर्तन हैं सब आप सिंक में रखोगे, आ, या बर्तनों को जो मजे हुए बर्तन हैं, साफ बर्तन हैं, उसको सिस्टमेटिक आप लगाओगे। कोई भी किसी तरह का काम हो सकता है जो बच्चा आनाकानी काम करने में करता है। बाहर से लाने के लिए कोई सामान है इस तरह का, जैसे मान लीजिए आपके घर में पशु है, हैं, पशु को शिट कराने के लिए, कुत्ता है, डॉगी है, उसको शिट कराने के लिए आप उसको बाहर ले जाना है, तो बच्चा रोज आनाकानी करता है, नहीं आज तुमने ये गलती की है, आज तो आपको करना ही होगा। आपके घर में गाय है तो जाइए आप गाय की सानी आप करेंगे, या आपका कोई छोटा सा डॉगी है उसको ही नहलाना है, आज आप नहलाए, मतलब कोई भी हो सकता है। जो काम करने में बच्चे आनाकानी करते हैं उन कामों को आप उनको दे सकते हैं। तो एक पनिशमेंट जार बना लीजिए, तो उससे क्या है, गलतियों से गलतियों को सुधारने का मौका मिल जाएगा और वो कहेगा ना तो आपने उसको डांटा नहीं, एक सकारात्मक वातावरण का निर्माण कर दिया, उससे वो आगे गलती करने से डरेगा और फिर कहेगा अरे मेरे से ये गलती हुई थी इसलिए ये किया। तो और हमेशा उसकी प्रतिक्रिया जो हो यथार्थवादी, बच्चे को साफ बताइए आपने अपनी बहन के आंख पर घूसा मारा था इसलिए आपको ये पनिशमेंट मिला, कि यथार्थवादी हो, स्पष्ट बताया जाए कि ये वाली गलती थी, ये नहीं कि हाँ हाँ कोई बात पता ही नहीं चल रही और उसको पनिशमेंट दे दिया गया या डांट दिया गया। तो उसकी प्रतिक्रिया यथार्थवादी हो, तुरंत के तुरंत समाज समाज समझा जाए, तो उसमें प्रतिद्वंदिता की भावना नहीं आती, उसको एहसास होता है, बच्चे को एहसास होता है यहाँ मेरे को गलती हुई। और फिर एक है नकारात्मक नहीं होनी चाहिए, सकारात्मक होनी चाहिए, जिससे कि उसके व्यक्तित्व का विकास हो, ना कि उसके व्यक्तित्व कुंठित हो जाए। जब हम ऐसा करते हैं तो बहुत अच्छी तरह से एक हमारी पेरेंटिंग होती है, प्रतिद्वंदिता की भावना खत्म होती है। और एक है उसको एहसास कराना चाहिए कि तुम इस व्यवहार के लिए, एक दूसरे के प्रति व्यवहार के लिए आप बहुत आप ही जिम्मेदार हैं। मतलब उसको एहसास हो कि मेरे से ये गलती हुई है तो मुझे सजा मिलनी चाहिए। उसके अंदर ये नहीं हो कि इस इसने मेरी पिटाई करवा दी, इसने मुझे, पहले ऐसा ही होता था, तूने मुझे पिटवाया ना, आज मैं तुझे बताऊंगी, है, इस तरह की बातें होती थी। अब ऐसा नहीं हो, बल्कि एक सकारात्मकता के साथ उसका सॉल्यूशन, समाधान निकले। और आपस में टीम वर्क बढ़ाइए कि ये ये कर रहा है, तो अगर बच्चा, एक बच्चे ने कोई कार्ड बना रहा है बैठा हुआ कि दादी मम्मी का बर्थडे है, तो मम्मी का बर्थडे है, कार्ड बनाना है, हम सब मिलके ना मम्मी को कार्ड देते हैं। तो एक ने कटिंग की, एक ने कलर किया, एक ने तो बहुत सुंदर सा, क्योंकि बड़ा सा कार्ड बना रहे हैं, तो तीनों चारों भाई बहन ने मिला के जब उसको दिया तो एक चारों बच्चों के अंदर या दोनों बच्चों, जितने भी बच्चे हैं, उन सब के अंदर एक स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का, स्वस्थ प्रतियोगिता का निर्माण हुआ। प्रतिद्वंदिता की जगह के स्थान पर प्रतियोगिता ने ले ली और घर में एक वातावरण प्रसन्न हुआ। तो इस तरह से एक एजेंडा हमें बनाना पड़ेगा कि अगर गलती कोई करता है तो ये पनिशमेंट उसके लिए आवश्यक है। इसी तरह से आप इन, इस तरह के वातावरण को तैयार करके अपने बच्चों को एक दूसरे के के खिलाफ खड़ा करना बंद कर देंगे। ऐसे ही कभी छुट्टियाँ होती है, सबसे बड़ी परेशानी क्या होती है कि जब बच्चों की छुट्टियाँ होती हैं, वो बच्चे काम कर चुके होते हैं, शोर मचा कर रख देते हैं, अब क्या करूँ मैं, अब क्या करूँ? अब आपके साथ बड़ी परेशानी होती है। कहते हैं ना खाली दिमाग शैतान का घर होता है, an empty mind is a devil's workshop. तो वो क्या करते हैं कि बच्चे एक दूसरे को पिटाई करने लगते हैं, लड़ते रहते हैं। इस बिना बात की लड़ाई में आप क्या कहते हैं, अपने मात, आप माता-पिता पिलो फाइटिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर एक ऊर्जा तो है, बच्चे के अंदर तो अपनी एक भगवान ने ये इतना कहा है कि बच्चा बहुत ऊर्जावान होता है, एक बूढ़े की अपेक्षा बच्चे के अंदर बहुत ऊर्जा होती है। तो वो जब वह पिलो फाइटिंग आप उसके साथ कर सकते हैं, आप उसके साथ लड़ाई वाले खेल खेल सकते हैं, क्योंकि बच्चे के अंदर लड़ाई की जी करती है। जैसे रामायण के आप पात्र बना दीजिए, मैं हनुमान हूँ, तू रावण है, तू ये राम है, तो उससे क्या है, उन सारे अस्त्र शस्त्रों का ज्ञान उसको बच्चे को हो जाएगा। और क्या कहते हैं, उसके माध्यम से वो उसको खेलेगा, होंगे तो वो लकड़ी के ही बने हुए, कोई ये तो है नहीं कि आप मेटल के औजार वो हथियार लेकर के आ रहे हैं। तो वो उनसे जब खेलेंगे तो उससे क्या है, जो उनकी ऊर्जा है, जो उसकी नकारात्मकता उनके अंदर आक्रामक नकारात्मकता है, वो समाप्त हो जाएगी और आप सब मिलके वो खेल भी लेंगे और उनकी वो ऊर्जा भी ऊर्जा भी गतिशील हो जाएगी। और उसके साथ-साथ आप एक और खेल दे सकते हैं, मुझे आज तक नहीं आता, रूबिक क्यूब्स होते हैं, उसको एक सिस्टम से लगाने वाला, आपको आता नहीं आता तो आप बच्चों को बैठा के जरा मुझे सिखाना कैसे होते हैं, सारे कलर एक साइड में एक साथ कैसे आ जाते हैं। तो जब वो बच्चे सिखाने बैठते हैं तो उनकी रचनात्मकता भी प्रभावित होती है, साथ-साथ आपका भी ज्ञान बढ़ जाता है। आप उनको खुद को दे दिए, बेटा मुझे ये चीज़ नहीं आती, जरा समझाना कैसे होता है। तो छुट्टियों का बड़ा अच्छा यूटिलाइज हो जाता है, क्योंकि बच्चे को तो कुछ ना कुछ चाहिए और जब वो कुछ नहीं जाते तो उनके अंदर प्रतिद्वंदिता की भावना आती है, एक दूसरे से लड़ने की इच्छा होती है और वो बार-बार ये कहते हैं तू तू मेरी ये चीज़ नहीं छेड़ेगा, तू ये नहीं करेगा, मम्मी इसे देख लो, पापा इसे देखो, हैं, इस तरह की बातें। तो आप जो है जब उनको एक रचनात्मकता की तरफ डाल देते हैं, तो उनके अंदर ये प्रतिद्वंदिता की भावना समाप्त होती चली जाती है। तो अब कई बार ऐसे एक परिवार से संबंधित कोई समस्या बच्चों के सामने रख दीजिए और उनसे पूछिए कि क्या-क्या समाधान हो सकता है। फिर उसके साथ-साथ जब वो बताएँ तो आप प्रसन्न होकर उन्हें प्रोत्साहन दीजिए। हाँ, ये बात तो सही है, अब मैं हमारे बच्चे कहीं बिगड़ नहीं सकते, जबकि वो इतने अच्छे से प्रॉब्लम सॉल्वर हैं। तो इस तरह से बच्चे के उनके अनुसार थोड़ा-सा करिए, उनके अनुसार खेल भी खेलिए। आप बच्चों के साथ जैसे अभी पिलो फाइटिंग का ही हुआ, साथ-साथ लूडो खेल लीजिए, आप सांप सीढ़ी खेल लीजिए, कैरम खेल लीजिए, तो उनके साथ-साथ अगर आप इन्वॉल्व रहेंगी तो प्रतिद्वंदिता की भावना कम आएगी। और बच्चों को एक साथ बैठा कर के कहानी सुनाइए और कहानियों के पात्र उस तरह से बताइए जैसे रामायण के, रामायण है, महाभारत की कहानी है, और उनको सम, समझाइए। जब हम किसी चीज़ को देने की इच्छा रखते हैं तो रामायण जैसे पात्र पैदा होते हैं, जब हम किसी से लेने की इच्छा करते हैं तो उससे महाभारत जैसे पात्र पैदा होते हैं। तो आप बताओ, महाभारत के लोग अच्छे थे या रामायण के थे? क्योंकि राम ने भरत जो हैं, राम ने भरत को आराम से राज्य दे दिया, परंतु भरत उसको स्वीकार नहीं कर पा रहे। उधर दुर्योधन जो है उनको प्रताड़ित करके पूरे राज्य का स्वामी बनना चाहता है, वो उनको पाँच गाँव की जमीन भी देने के लिए तैयार नहीं होता। तो इस तरह की जब कहानियाँ होती हैं वो भी बच्चों के अंदर प्रतिद्वंदिता की भावनाओं को, लड़ाई झगड़े की भावनाओं को समाप्त करने में सहायक होती हैं। तो इसके साथ साथ ही हम लोगों को बातचीत के तरीकों से बच्चों के साथ जब हम निकटता स्थापित करते हैं, आपस में उन लोगों को इन्वॉल्व करते हैं, घर में बैठे हुए उनको कुछ प्ले खेलने के लिए देते हैं, तो बच्चे एक निकटतम स्थिति में आते हैं, बहुत निकट होते हैं और प्रतिद्वंद्विता की जगह सहयोग और सौहार्द की भावना ले ली जाती है। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि खेलते समय भी बच्चे करते हैं, एक बच्चा खेल रहा है, जब उसका टर्न खेलने का आ रहा है तो दूसरा साफ मना कर रहा है, तो भी दोनों में लड़ाई होती है। देखिए, बच्चा वैसे नहीं लड़ना चाहता, बच्चा कब करता है जब अवहेलना होती है। तो जब अवहेलना किसी व्यक्ति की नहीं करते बल्कि उन विचारों की होती है, अवहेलना उस व्यक्ति की नहीं होती बल्कि उन विचारों की होती है जो हमारी नज़रों में सही नहीं लगता। यानी कि बच्चा खेलना चाह रहा है, उसका टर्न आया तो तो वो खेल गया, जब उसका टर्न आया तो उसने कह दिया नहीं मैं तो नहीं खेल रहा। जैसे बैटिंग बॉलिंग में अक्सर क्रिकेट खेलने में तब बच्चे को गुस्सा आता है, उसने कहा कैसे नहीं खेलेगा, देख लो ये मेरी मेरा टर्न नहीं दे रहा, मुझे मेरी बैटिंग का टर्न था तो इसने नहीं दी। जब इस तरह की भावना होती है तो भी होती है। तो उसमें आप जो है बच्चों को एक ही नाव पर सवार कर दो और कह दो जी भई मैं तो जानती नहीं, अपने आप इस बात से निर्णय करो। जब तुम आपस में प्यार कर रहे थे, जब तुमने खेलने का निर्णय लिया था, तो क्या मुझसे पूछ के लिया था, हैं? तो अब इसमें तो अपने आप एडजस्ट करो। तो फिर बच्चे सोचते हैं यहाँ तो कोई हमें सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो फिर आपस में एक निर्णयात्मक स्थिति लेते हैं। चल भाई अच्छा थोड़ी सी तो बॉल तू बस 5 बॉल दे दे या एक वो कर दे, फिर उसके छक्के लगने शुरू हो जाते हैं तो उसको दिल करता है चल और कर दे, तो धीरे-धीरे वो खेलना शुरू कर देते हैं। तो उससे क्या है कि हम खेलने के समय में भी उनके अंदर एक प्रतिद्वंद्विता की भावना हटा सकते हैं, उनके अंदर एक सौहार्द की सहयोग की भावना जगा सकते हैं। ऐसे ही घूमना बहुत ज़रूरी है मनुष्य को, तो बच्चों को लेकर के आपको घूमना, इसके ऊपर मैंने पूरा सेशन भी लिया हुआ है। तो घूमने से क्या होता है, एक स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का विकास होता है। आप बच्चों को घुमाने कहीं ले जा रहे हैं, किसी भी पार्क में ले जा रहे हैं, दोनों दोनों तीनों बच्चों को कहा अच्छा जरा उस पत्थर को छू कर आओ, उस उस पेड़ को छू कर आओ, बताओ उस पेड़ का क्या नाम है। तो सब जब बताते हैं तो उससे भी उनके अंदर एक प्रतिद्वंदिता समाप्त होती है, बल्कि ज्ञानार्जन होता है और बच्चे अपने आप में खुश होते हैं। पहेलियां जब हम पूछते हैं तरह तरह की तो बच्चे बताते हैं, तो उनसे भी उनके अंदर प्रति वो प्रतियोगिता की भावना आती है, प्रतिद्वंदिता समाप्त हो जाती है। इसी तरह घूमने जा रहे हैं, बच्चा खुल के खूब शोर मचाए, उसे शोर मचाने दीजिए, उसे मत कहिए कि तू शोर मत मचा, इतना ज़्यादा शोर मच रहा है, मेरे तो कान फट रहे हैं, ऐसे मत कहिए। उनको खुल के जीने दीजिए। जब वो खुल कर जीते हैं तो भी उनके अंदर लड़ाई झगड़ा, फाइटिंग, ये सब की इच्छा नहीं होती। ऐसे ही जब आप उनकी कोई वो काम करते हैं तो उनकी प्रशंसा कम करिए, बल्कि उनको उदारवादी प्रोत्साहन दीजिए खूब अच्छी तरह। हाँ बेटा, और आगे बढ़ो और आगे करो, ये नहीं तू तो बहुत अच्छा है, तू तो है। प्रशंसा से भी बच्चा परेशान होता है। जब प्रशंसा से जब बच्चा परेशान होता है तो परेशान क्या होता है, उसके अंदर घमंड आता है। उसके जब वो घमंड आता है तो वो आगे चलकर प्रतिद्वंदिता की स्थिति में आता है। तो इसलिए प्रशंसा उसे नहीं दीजिए, बस सिर्फ प्रोत्साहन दीजिए। मान लीजिए ये गुरुत्वाकर्षण शक्ति है, गुरुत्वाकर्षण शक्ति जो है पृथ्वी की कोई प्रतिभ वो योग्यता थोड़ी है, बल्कि ये तो इसकी निजी शक्ति है, तो उसकी क्या तारीफ करनी। ऐसे ही बच्चे के अंदर ऊर्जा है तो उसकी क्या तारीफ करनी, उसका ऊर्जा का सही प्रयोग है वो प्रोत्साहन देने लायक है। तो इसलिए हमें हमेशा चाहिए कि हम बच्चों को अधिक प्रोत्साहन ना दें। और बच्चा जो है एक ही समय में लड़ाई और हंसी तो कर नहीं सकता, तो इसलिए हंसने के समय में हंसी की स्थिति उसके उत्पन्न करिए, ना कि लड़ाई की, क्योंकि वो ऐसी परिस्थितियां आप पैदा करिए कि जिससे बच्चा उत्फुल्ल रहे, प्रफुल्ल रहे, प्रसन्न रहे, उस तरह की वो बातें करें। और सुनिश्चित करिए कि एक परिवार के रूप में कुछ समय एक साथ मनोरंजक गतिविधियों में शामिल हों जब बच्चे आपस में विश्वास करते हैं कि हम सब एक हैं, हम एक साथ काम करने के लिए या एक ही जनजाति के एक ही तरह के हैं, तो और हम एक होकर के ही सारी कठिनाइयों का का सामना सरलता से कर सकते हैं, कठिनाइयों को समाप्त कर सकते हैं, तो उनकी देखभाल की संभावना बहुत कम होती है। वो अपने आप अपने आप स्वस्थ होकर के स्वस्थ वातावरण बना लेते हैं। तो इसलिए जब बच्चे आपस में होते हैं तो आपको क्वालिटी टाइम देने की कम आवश्यकता होती है, क्योंकि उन्हें आपस में ही क्वांटिटी टाइम मिलता है। सिर्फ आपका दिशा निर्देश की आवश्यकता होती है। जब बच्चा सोने लगे तो उससे पहले ही आप उसके बिहेवियर को, सारे दिन के अच्छे बिहेवियर को याद दिलाइए और उसको एक रिवार्ड के रूप में पैसा नहीं कभी दीजिएगा, पुरस्कार नहीं दीजिएगा, बल्कि प्रोत्साहन दीजिएगा। उसको अच्छा खाना खिलाने की कोशिश करिएगा, उसको अच्छा घूमने के लिए थोड़ा-सा समय दीजिएगा, उसको जो है टीवी का टाइम दे सकते हैं। तो इस तरह से आप उसको रिवार्ड दे सकते हैं और उसे याद दिलाइएगा, आज आपने ऐसा किया, हम बहुत खुश हुए, सारा परिवार आपको लेकर के बहुत ही गर्व का अनुभव कर रहा है। तो दूसरा बच्चा भी जब देखता है कि इसको है, तो वो भी उसका अनुकरण करता है कि आज तो इसकी इतनी तारीफ हो रही है, मेरी भी होगी कल को। तो इस तरह से आपने उसको समझाया नहीं, बल्कि उसको समझा, और जब समझा तो और उससे ही उस समस्या का हल, प्रतिद्वंदिता से उत्पन्न समस्या का हल अपने आप ही निकलवा लिया। तो इस तरह से देखो, हमेशा ध्यान रखो कि माँ-बाप एक ऐसा मेडिकल स्टोर है जहाँ पर हर दर्द की दवा मुफ्त में मिलती है। इसलिए आप अपने बच्चों के मध्य में सामंजस्य का बढ़ावा दें, अनावश्यक संघर्ष को कम करने का तरीका दें, नियंत्रित परिवार के निर्णय लेने का का प्रभाव डालने का बच्चों को अ, को मौका दें और सुखद गतिविधि, सुखद छोटे-छोटे मौके देते हुए सुखद गतिविधियों के साथ समाप्त करें और प्रभावी नेतृत्व को की आवश्यकता आपके लिए है। आपको आवश्यक है कि आप अपने परिवार में एक प्रभावी नेतृत्व दें, जिससे कि कि जो परिवार से शुरू हुई सकारात्मक प्रतिद्वंदिता जो है वो आपके बच्चे को एक समाज में व्यवस्थित करने में सहायक होगी, क्योंकि मन में उतरना और मन से उतरना केवल व्यवहार पर ही निर्भर है। आइए हम आपके सुझावों का इंतजार कर रहे हैं। चलिए हम अब आपसे बातें करते हैं, आपको हमारी कौन सी बातें अच्छी लगी और कौन सी बातों में आप परिवर्तन करना चाहते हैं। अब हम आपके साथ बात करने के लिए तत्पर हैं।
है कोई? कोई नहीं, कोई नहीं। आप चैट बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में डालिएगा जिससे कि हमें सारी बातें आपके पता लगे और उससे ज़्यादा हम औरों को दिशा निर्देश दे करके अपनी पेरेंटिंग को पेरेंटिंग को बहुत सुखद बना सकें। धन्यवाद।